दोस्तो आज की इस वीडियो में जो मैंने ये सलवार बनाई है ये सलवार दोस्तो लेडिस सलवार नहीं है ये सलवार मैंने जेंस सलवार बनाई है और इस सलवार के अंदर मैंने यहाँ पे दो पोकेट लगाई है और सामने जिप लगाई है ये सलवार मैंने जो जेंस पठा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर आप नहीं हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखना क्योंकि मैं इसी तरह के नई-दिजाइन के वीडियो बनाकर और अपने इसी चैनल पर अपलोड करता 7-5 पो यहां यहां से डबल फॉल्ड होया हुआ कि यहां इपको यहां से डबलड होगा यहां पर 5.5 मिटर आएगा तोटल यह ने कपड़ा लिया है कि यहाँ पर यह defect है यह defect हमें cutting में निकालना है तो इसको यह इदर से सीधी साइड है और यह अंदर से कपड़ा उल्टा है तो इसको उदर fold करेंगे और इसको इस तरीके से करके पूरा जमा लेंगे अब इसको यहाँ पर मैंने बिल्कुल बराबर जमा लिया है सारी जगे से और इसके बाद मैं इस कपड़े को इदर से लेकर और इसके उपर fold करेंगे अब यहां पे मैंने इसको बिल्कुल बराबर जमा लिया है इधर फॉल्ड करके यह इधर से बंद वाली साइड है इधर से कपड़ा यह बंद है और यहां पे यह जो डिफेक्ट है यह हमें कटिंग में निकल ला है तो यहां पे हम एक बार सीडी कटिंग कर लेट है इसको यहां से जो यह कपड़ा उपर नीचे था इसको बिल्कुल बराबर कर लिया हमने कटिंग करके अब इसके बाद में मैं आपको इसका मेजरमेंट बता देता हूँ हम इसकी लंबध के हम रखनी है थेर्टीनाइन और इसकी कममर इसकी है थेटीफाइव और इसकी मोरी रखनी है यह हम तो यहां से 5 इंच पर निकालने के बाद में यहां पर निषान 39 इंच पर निषा को सीधा लगे मारीं स्जीरा लगा लिया और उसके बाद में यहां पर मौरी Feder मोरी हमें रखनी है 14 इंच तो इस जगे हम यह 14 का हाफ करना है हमें क्योंकि यह डबल फोल्ड है यहां पे मोरी तो चवदा का हाफ हुआ है और आदा इंच का एक निशान और लगाएंगे ताकि इस जगे शिला आ जाए तो यह आदा इंच का हमने मारजन दख्ञा है अब इसके बाद में यहां से हम यह इस जगे 10 इंच तक छोड़ देंगे इस कपड़े को यहां से 10-7 तक छोड़ देंगे यह 10 इंच कपड़ा हम इस savage x क्योंकि हाँ एक हमें निकालना बैल्ट और एक हमें निकालना नाड़ा और दो Mangal जाल लिए इसलिए हम यहां से 10 इंच कपरा शोट देंगे और उसके बाद में इस निशान को आगे मिल लेंगे ये जो निशान लगाया इस जगे से और इस जगे से इस इंची टैप को यहां पर रखेंगे यह अपना 44 का हाफ करना हमें 44 का हाफ हुआ है 22 अब 22 में से हमें इस निशान को एइस निशान को मिला लेते हैं। हम्नि निशान के बाद में यहां से हम इसको हलकता का चृचा करने के बाद हिसकी हैं माझिन पर इस जगह से सीधी लाइन बनाने के बाद में हमें यह जो कटिंग कर दी है जहां जहां पर निशान लगावा था और यहां पर मैं आपको यह बता देता हूं कि यह मैंने ती नीच इसमें एक्ष्ट्रा इसलिए छोड़ा है कि हमें यहां पर मोरी बनानी इसके अंदर हम कैनवास लगा देंगे कैनवास लगा के इस तरीके से यहां पर अब इसको जमाने के बाद में, यहां से एक सीधा निशान बनाएंगे, सीधा निशान बनाने के बाद में, यहां पे हम लगाएंगे 10 इंच पे एक निशान, और फिर इस निशान को मिला लेंगे, अब यहां पे एक सीधा निशान बना लेते हैं, अब यह जो हमने सीधा लगाना है जैसे हम लेडिस सलवार में बैल्ट लगाते उसी तरीके से इसमें भी बैल्ट लगीगा और उसी के अंदर हमें दो पॉकिट लगानी है तो इसलिए हमने इसको पांच इंच उपर रखा है और इसके बाद में यहां पर हम लगाएंगे यह 15 पर निशान अब जो हम इसके बाद में एक सीधा निशान लगाएंगे अब यहां पर अपना जो डिफेक्ट था यह इस जगे डिफेक्ट भी निकल गया अपना कटिंग में अब जो हमने यह निशान लगा है इस निशान निशान पर कटिंग कर लेते हैं अब यहां पर मैंने निशान निशान पर इसकी cutting कर लिये जो यहां पे यह सल्वार cutting होके ready है अब बस हमें यहां पे जो बैट लगेगा बैट में जो दूपवकेट होके उन दोनों के कपड़े कट करने हैं तो यह बर hadi इसको इस तो करेंगे और यहां से इस कपड़े को सीधह कर लिए एक बर को हम Yuri Stack तो दैले निकालेंगे नैट उसके बाद में जो कपड़ा बचेगा उसमें से हम निकालेंग कपड़ा था जो रखना हो Agrboat के अंदर हमें 5 इंच का margin जिन भी रखना है और जो बाकी बचेगा उसमें यह इलास्टिक में फॉल्ड होगा तो इसलिए हमने यहां पर 9 इंच बैल्ट को रेडी रखा है और 9 इंच बैल्ट हम इसलिए ज्यादा चोड़ा रख रहे हैं क्योंकि यहां पर बनाएंगे पॉकेट में हार डालने में असा बार यह जो कपड़ा है इस कपड़े में से हमें पॉकेट वाला कपड़ा निकलना है तो इसको एक फॉल्डिंग और कर लेते हैं और यहां से हम यह आठ इंच पे निशान लगाएंगे और यहां से 8 इंच चोड़ा कपड़ा कट कर लेंगे और यह जो बचावा कपड़ा है इसमें से हम नाड़ा कट कर लेंगे जैंस पॉकिट में पॉकिट काफी डीप होती है तो इसलिए हम यहां से इस कपड़े को हम यहां से 23 इंच लंबा कट करेंगे तो यहां पर हम इंची टैप को रखे और इस जगे से हम 23 इंच पर निशांग लगाएंगे और यहां पर मेरे पास जो कपड़े हैं उपर और नीचे यह तो जहेत का कपड़ अपना यहां पर जो मैंने यह बैल्ट के लिए कपड़ा कट करा तो यहां पे यह इस तरीक से double fold है तो यहां पे जो हम निशान लगाएंगे अगर 25 पे लगाएंगे तो यह 50 ready कटेगा तो यहां पे हमें इसको ready रखना है 50 इंच और उसके अलावा अपना एक एक इंच यहां पे side में जो pocket लगेगी उसमें भी दबेगा तो उसको भी extra रखके कट करेंगे यहां पे एक इंच तो हम एक इख्डा रख रहा है तो यहां पे 26 इंच आ गया और इस जगे से हम इसको सीधा निशान लगाएंगे कट कर लेते हैं अब यह मैंने निशान पर कटिंग कर लिए अब इसके बाद में यहां से इसको ऐसे फॉल्ड करेंगे और एक यहां पर एक और कट कर देंगे यह दोनों साइड में अपनी पॉकेट लगेगी और उसके बाद में यहां पर हम 20 सेंटर का निशान लगा के और इ अब यहां तक अपनी सलवार की कटिंग complete दोस्तों इसको लेके चलते हैं मशीन पर बनाते हैं यहां पर इसको मैं मशीन पर लेकर आ गया हम और यहां पर हमने यह जिप लिए यह जिप हम आपने की साइड में लगानी यह क्योंकि यह जैंस सलवार है इसलिए हमने इस जिप को रख लेते हैं साइड में और उसके बाद में हमने यह जो नाड़े का कपड़ा रेडी करा हुआ है इस नाड़े वाले कपड़े से नाड़ा बना लेता है अब यहां पर मैंने यह नाड़ा बना के रेडी कर लिया है अब इसके बाद में सबसे पहले हम यह बैल्ट रेडी कर रहते हैं तो इस बैल्ट में यह अपने पॉकेट वाला कपड़ा है इस पॉकेट वाले कपड़े को हम रखते हैं साइड में तो यहां पर यहां से यह दो इंच तक सिलाई लगाएंगे और फिर उसके बाद में यहां पर आदा इंच के सिलाई लगाएंगे और इसी तरीके से यह जो सामने वाला हिस्सा है इसमें भी हम यहां पर दो इंच तक देंगे उपच्छ हुपफ जहाएं यहां पर दोनों तरफ मैंने यह सिलाई लगा लिए और इसके बाद में यहां पर इस तरीके से खोलेंगे इसको खोलने के बाद में यहां से इसको इधर फॉल्ड करेंगे और इसको इधर फॉल्ड करेंगे यहां से इसको इस तरीके से पकड़ेंगे और यहां पर इधर फॉल्ड कर देंगे और यहां पर बिलकुत सीधा फॉल्ड करके और इसमें सीधी सिलाई लगा देंगे यहां से सिलाई को गुहाँ के और एक फोल्डिंग इदर से और कर देंगे और यहां से जैसे हमने इदर फोल्ड किया था उसी तरीके से इसको भी फोल्ड कर देंगे अब इदर मैंने इसकी फोल्डिंग कर दिया है अब जैसे इदर फोल्ड किया है उसी तरह से इधर भी फॉल्ड करना है हमें, यहां से भी हमने इस कपड़े को यहां से खुला रखा है, अब यहां पे दोनों तरफ से मैंने इसकी फॉल्डिंग कर लिए, अब इसके बाद में हमारे पास यह जो पॉकेट वाला कपड़ा है, इस पॉकेट वाले कपड़े में हमने दो फॉकेट वर के कपड़े कट करें एक सिंगल करेंगे और यहां पे आगे तक शिलाई लगा भूगए अब जैसे हमने इधर सिलाई लगाई है उसी तरीके से इधर भी फॉल्ड करके यहाँ पर भी सिलाई लगाएंगे और इसमें भी हम दोनों साइड पर यह फॉल्डिंग कर लेंगे अब यहाँ पर मैंने इस कपड़े को दोनों तरफ से इसको फॉल्डिंग कर लिया है पॉकिट वाले कपड़े को और इसके बाद में यहाँ पर हम इसको ऐसे फॉल्ड करेंगे और फॉल्ड करके यहाँ पर दोनों साइड में बीस सेंटर के निशान लगा लिए तो इन दोनो इताब में हमने यह बैल्ट रड्य किया हूँ है इस बैल्ट को हम इस तरीके से खौले सब्सक्राइब और यह उपढल हमारा कंए ओलम और यह जो क proxim when I get है और जहां पे अपना घेर जुड़ेगा जहां पे घंग करना है यहां से इसको फॉल्डिंग करा हुए इसको कपड़े को इस से उपर रखेंगा यहां यहां पर लगबग हमें आदा इंच का मार्जिन रखना होता है यहां से यह सिलाई लगाने के बाद में अब यह जो जितना भी कपड़ा बचावा इस कपड़े को हम उधर की साइड में चोड़ देंगे और यहां से यह जो 20 सेंटर वाला निशान है इस निशान को मिलाके और यहां से बिल्कुल बराबर कर लेंगे इस कपड़े को यह इस जगे से बिल्कुल बराबर हो रहा है और यहां से लगबग हमें इसको एक इंच नीचे छोड़ देना कपड़े को क्योंकि यहां पर अपन से लगा देते हैं हुरू कि इसके बाद में हमने यह पॉकेट को लगा दिये लेकिन इदर से दोनों साइट से यह कपड़ा खुला है तो इन दोनों को साइट से हम पेक कर देता हैं यहां पर इसके ऊपर अब इसके बाद में जैसे हमने इदर पॉकित लगा। यह उसी त्रीके से इदर B uppockip लगा देते हैं। अब यहां पे हमने दोनों करनके इस डरेडी कर लिया हैं, अब इस डर्वार्ट को हम रखते है साइड में चेन लगानी है इस जगे हम इस कली को खोल के रखते हैं और जो यहां पर दो कलियों में हमें इस जगे एंटलोग करना है अलग-अलग करके कपड़े को और उसके साथ में हमें यहां पर एक कपड़ा लेना है और इस तरीके से इसको फॉल्ड करना है और यहां पर इस तरीके से इसको फॉल्ड करके और यहां पर एक सिलाई लगाना है यह लगवग हमने एक इन चौड़ी पट्टी फॉल्ड कर लिए हो फॉल्ड होने के बाद में अपने पास ये एक इन चौड़ी पट्टी मिली है और इस पट्टी में हमें इस जगा एंटरलोग करना है और जो मैंने दो कलिया बताई थी इन दोनों कलियों में अलग-अलग करके यहां पर एंटरलोग करना है अब दोनों कलियों में मैंने एंट लगा लिए और उसके बाद में इस पट्टी पर बहुत लगा लिए अब यहां पर अपने पास ये जो चैन है इस चैन को यहां पर इस तरीके से उल्टा रखेंगे और इस पट्टी को हम इस जगे करहें हमें ही इस फट्टी को रखेंगे कि जहां तक चेन रहा हुआ है iso लगा लगने की श्रेशिश त्रय स्टल करें हैं है लगाद है कि आ हमmy a में लागा दें इसके ओपर तर्षर रखेंगे और यहान पर एसको ऐसे पॉल्ड करके और यहाँ पर एक लगाएंगे जहां तक हमने यह स्लहाई एंड करिंगे किनार उससे स्लहाई त कर अब इसके बाद मैं यहां तक हमने एकर रखननी कर लिये और इस पर्टी को इधर की तरफ फॉल्ड करेंगे और कि इंगे तूनों को मिला के और इस चैनaufen पर स्लेह लगा इसके बाद इस कली को इस तरीये के खूले गे और खूलने के पार मिला प्रूहें और reminisk मम इस तूनीं के खूल लिए और यहां पर किनारख के और इस लाइख को बंगा में हिसे अब ₩ पका करने के बाद में यहां पर सिलाई को रोकेंगे और यहां पर इस जिप को खोल लेंगे जिप को हम इसलिए खोल रहे हैं क्योंकि यहां पर यह पट्टी आ जाएगे और नहीं तो पट्टी के उपर सिलाई लग जाएगे को ऐसे फॉल्ड रखेंगे यहां से यह इतना यहां से कपड़ा बार की तरफ निकला हुआ है उसको बिल्कुल बराबर करके नहीं टागानी है सिलाई यहां से इस कपड़े को बार की तरफ रखना है आदा इंच लगबग और फिर उसके बाद में यहां पे नीचे जिप और कपड़ा दोनों है और इसके उपर यहां पर सिलाई लगा दिए यह यहां पर इस पट्टी पर हमने सिलाई लगा दिये पिस जिप को हम यहां से बंद कर लेंगे और अब यहां पर एक सिलाई लगा लेते हैं अब इसके बाद अपने पास यह जो दो कलिया और है इन दोनों कलियों में हम यहाँ पर एक सिलाई लगा लेता है अब जो हमने दो-दो करके यह कलिया रेडी कर रखी है उन कलियों को हमें जहाँ पर हमने कटिंग करी थी उसी जगह हमें यहाँ पर जोड़ना है तरह पर इसको इस तरीके से खोल लेंगे, खोलने के बाद में यहां पर हमने इस जगे से कलिया कट करी थी और इसी जगे पर हमें यह कलिया जोडनी है, इस जगे इसको खोल के ऐसे रखेंगे, यहां पर पीछे मार्जिन है, तो इसी तरफ हमें मार्जिन रखना है और यहां पर हम इसको रख के और शिलाई लगा देंगे अब जोड देंगे पिए इसको आपके जोड देंगे और फिर उसके बाद में इस जगे़ा इस जगेई हम ने जो चेन वारी करी है वह इस जगे जोड़ेंगे तो यहां पर हम इसमें एक सीधी सिलाय लगा के इस कल्य को जोड़ देते हैं इसके इंदर अब जो मैंने यहां पर कलिया कट करके रखी वी थी इन कलियों में मैंने यहां पर सिलाई लगा के और इस कलियों को यहां पर जोड़ लिया है अब इसके बाद मैं अपना जो दूसरी हिस्वाला और हिस्सा है इस हिस्से में जो हमने चेन वाली कलिया रेडी करी वी है उन कलि पर बिल्कुल गहरा बन गया इसका अब यह जो अपने पास बैल्ट है इस बैल्ट को लेते हैं और इस बैल्ट को लेने के बाद में यहां पर इसको बराबर कर लेंगे दोनों पॉकेटों को और यहां पर एक बीस सेंटर का निशान लगाएंगे फ्रेंट और बैक का तो इस को फोल्ड लेता हैं यह यहां पे इस जगहए यह निशान लगा लिया है और इसके बार एक बीचान लगाएंगे क्योंकि हमें उपर लगानी है इसलिabout दील के इसलिए बीक मैंझे हमें चार निशान की जर्गत पड़ती है तो दो पॉकेट इधर की साइड में लटक रहे हैं इसलिए अपना नीचे वाला हिस्सा हो जाएगा तो इस जगे तो अपना घेव जुड़ेगा और यहां पर उपर की साइड में लगेगी इलाश्टिक यहां पर जो हमने यह निशान लगा रखा हैं दोनों पॉकेट के बीच में इ चैन लगी हुई हिस्सा है यह बीच वाला निशान लगावा है यह इसके उपर ऐसे रखेंगे और यहां पर हम पट्याला सलवट बाएंगे अब यहां पर सुई को रोकने के बाद में इस जगे से यहां पर हमें लगवग धाई इंच की प्लैट्स डालनी है अंदर के साइ साइगे और एक और प्लैट्स णाएगी वह यहां तक लिंगे और ञगी क्लें प्लै यहीं नहीं नहीं कर देज है यह नहों है तक सब्सक्राइब यह यहां से यह बिल्कुल यहां बराबर आ लिए अब जो भी हम फ्लेट्स डालेंगे वो सबी फ्लेट्स इनके सामने यही पर रूप जाएगे अब आगे हमने इसमें पांच छे प्लेट्स डाल दिये अब इसके बाद में यहां पर हम इस बैल्ट को नाप लेता हैं यह जो पीछे वाला सेंटर है इस पीछे वाले सेंटर से इस जगे से इसको मिलाएंगे और यहां से लगबग हमें 4 इंच का गेप रखना है इस जगे से इसको बिल्कुल बराबर नहीं मिलाना है यह पीछे वाला निशान है इसको बिल्कुल बराबर नहीं मिलाना है और यह यह लगबग दब दॉन पर हolा है पधान घृट अंगके यहां पर सारे कपड़े की प्लैट्स बर नीर न दली यहां तक मैंने यह जो कप्ड़ नाप था यहां से लगबग चार इंच कपड़े को मैंने पीछे रखा था जहां पर यह 20 सेंटर मिल रहा है पीछे वाला इसके बाद में यहां पर हम इस बैट में सीधी सिलाई लगा लेंगे पीछे क़ी वाला जोर इस जोर को मिलाके और इस जिस्य यहाँ पर एक प्लैट्स बरनी है यह लगबग हमने चार इंच ही दूरी पर रखा को गॉष्ट एक वहां से जितनी बड़ी प्लैट इधर आए उतनी दूरी पर उतनी बड़ी यहां पर यहां पर यहां प्लैट बना दी हमने अमने अब यहां पर यहां पर पाकिट तक लोक लिए क्योंकर करें तो हमें जतनी यहां पर सिलवट दाली है तो इस जगे से हम इस बैड को यहां पर पकड़ेंगे और यहां से हम पकड़ेंगे इस जर में बिलकुल करके यहां पर जानी कि प्लैट्स हम नी एक अब जितनी sang समय आगे की तरफ देनी है यहाँ पे भी मैंने आपको बताना भूल गया हूँ यहाँ पे मैंने यह प्लैट्स इधर की साइड में डाली थी और यहाँ से प्लैट्स मैंने इधर की साइड में डाली है तो जैसे हमने इधर प्लैट्स डाली है उसी तरीके से इसमें भी उपर की साइट से प्लेट डालनी है यह यहां से कपड़े को फोल्ड करके और इस तरीके से रखेंगे इस प्लेट्स और बाकी सारी प्लेट्स इसी तरीके से डालनी है आगे तक यहां पे मैंने Platts डालके है और Double Silahy लगा ली है, अब इसके बाद मैं हमें यहां पे Morey बनानी है, तो इस Morey को में लेता है, यहां पे यह उल्टी साइड है, यह पीछे वाली साइड है और उदर बार वाली साइड है, अब इसके बाद में हमने यह Canvas लिये, यह Canvas हम ने यह जो बैल्ट लगाते हैं हम पैंट में उसी की पट्टी लिए और इस पट्टी को यहां पे रखेंगे कैंवास वाली पट्ती का और यह हमने बिल्कुल बराबर करके दो पट्टियां कट करिए इन पट्टी ओका यहांपर रखे और एक कैनवास वाली पट्टी लगा लेते हैं मौरी पर यहां पर मैंने दौनों मौरी में यह कैनवास लगा लिए अब इसके बाद में हम इस मौरी को इस तरीके से अंदर की तरफ फॉल्ड करेंगे और बाहर की तरफ से यह सिलाई लगाएंगे यहाँ पर एक फुट टकना है यहाँ से दूरी में और यहाँ पर एक फुट की सिलाई लगा दिया है अब यहाँ पर एक फुट की सिलाई लगा दिया हमने और इसके बाद में यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे हम किनार वाली इज़े की किनार वाली सिलाई लगा लिए हमने एक सिलाई इज़े के लगी है एक यहाँ पर लगी है अब इसके बाद में एक यहाँ पर लगी है और एक यहाँ पर लगी है तो यह टोटल चार हो गई और उसके बाद में एक यहाँ पर किनार पर लगी है तो दोस्तों इसी त लगा के हमने दोनों मोरी रेडी कर लिए और उसके बाद में यह जो एक्ष्ट्रा जो कपड़ा था वो भी हमने कट कर लिया और कट करने के बाद में हम इसके लांग की सिलाई लगा देंगे उसको ऐसे फॉल्ड करके और जो हमने 14 मोरी रखनी थी वह 14 पर हम निशान लगा के कि यहां पर सिलाई लगा देंगे अब हमने यह 7 इंच में लगा लियैं और इसको शीमिशान लगादमोरी में姀 करने लांग कुंत लग लोगा मिनों मोरी को लांए लिए वो पहले लिए दाकि यहां यहां पर तूटे नहीं तो इसीलिए हम इसको एक बbor पहले फैटाले बज़ाएं- अब यहां पर लांग में हमने दूसिलाई लगा लिए और उसके बाद में हमें केवल यहां पर कमर पर एिलस्टीड लगाने हैं तो इलस्टिक अपने कमर के हिसाब से कट होएगी इस तर्टि फाइब को 35 के Θ 10 कट नहीं करेंगे और यहां पर मैंने इसकी सिलाई लगा के और इसको बिल्कुल राउंड बना लिया है और इसके बाद यह जो सिलाई लगाया हुआ हिस्सा है इस हिस्से को मिलाएंगे और इस तरीके दे और यहां पर एक फॉल्डिंग और करेंगे और यहां पर फॉल्डिंग करने के बाद मे एक निशान तो लगाएंगे आप इस तरब और एक निशान लगाएंगे आप इस तरब और एक निशान हम इस देखे लगाएंगे यह चार निशान हो गए हैं एक दो तीन इसी के नीचे और चोता हैं आप हो अब यह हमने Elastic ready कर लिए अब इसके बाद यह जो सलवार है इस सलवार को हम सीधा कर लेते हैं सलवार को सीधा करने के बाद में हमने यहाँ पर चार निशान लगा रखे हैं इन चारों निशान से जो हमने बैल्ट में चार निशान लगा हैं वो चारो निशान मिला मिला के यहाँ पे सिलाई लगानी है इस जगे हम इस इलाश्टिक को ऐसे रखेंगे यहाँ पे अंदर की तरफ निशान लगा हुआ पस इस जगे रखे और यहाँ पे सिलाई लगानी है उसके बाद में यहाँ पे यह निशान मिला लिया हमने और उसके बाद में एक निशान इस जगे लगा हुआ है इस निशान पे इस निशान को मिला के और इस कपड़े को लगबग आदा इंच यहाँ पे इसको फॉल्ड करके और एक खेंच के सिलाई लगाएंगे इस इलाश् अब यह चारों निशा मिलाकर मैंने यहां पर इस इलास्टिक को लगा लिया है और इसके बाद यहां पर हम इसको एक फॉल्डिंग और करेंगे इस जगे से इसको एक से फॉल्डिंग कर लेंगे और इसको ऐसे फॉल्डिंग करने के बार में यह फुट की लगा लेंगे यहां पर हमने यह एक पुठ वाली सिलाई भी लगा लिए और यहां से हमें यह जो आगे वाला हिस्सा है इस जगे हमारा चैन लगावा आगे वाला हिस्सा है इस जगे से हमें यहां से आगे से हमें नाडा भी निकलना है तो यह हमने जो नाडा बना रखा है यहां पर एक होल करेंगे दोनों साइड में यह एक होल हम इस जगे करेंगे और यह एक होल इस जगे करेंगे तो इन दोनों जगे होल करके यहां से हम नाड़ा की तरफ निकाल देंगे यहाँ पे मैंने hole करके और दोनों साइट से यह नाड़ा निकाल दिया है अब इसके बाद में हमें केवल यहाँ पे बीच बीच में यह नाड़े को डाल के और यहाँ पे एक folding कर देनी है तो इसको fold करके और यहाँ पे इस जगे हम किनार पे सिलाई लगाएंगे शिलाही लगा लिने और उसके बाद में अपनी ये सलोर सब्सक्राइब है और उसके बाद में ये जर्दिवन सबस्क्राइब है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखे क्योंकि आगे आने वाले वीडियो में मैं काफी और भी नई-नई डिजाइने बना के और उनके वीडियो अपने इसी चैनल पर अपलोड करूँगा तो दोस्तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करके रखे और बेल आइकन को और पर सेलेक्ट करके रखे